तो हेलो गाइस, अभी शाम के छः बज गए हैं और मैं बाहर आई हूँ क्योंकि कपड़े सूख गए हैं। तो मम्मी ने कहा है कि कपड़े उतार के ले आ, आ तो बस अभी वही लेने आई हूँ। गाइस इस टाइम जो मौसम है जस्ट लाइक हेवन, हेवन जैसा मौसम है, इतना अच्छा, ना तो ठंड है ना ही गर्मी है और सनसेट भी हो चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ एक बार मौसम।
मुझे लगा कपड़े सूख गए हैं इसीलिए मैं बाहर लेने गई थी, लेकिन कपड़े अभी भी गीले थे। बट रात में बाहर नहीं रखने चाहिए, इसलिए मैं उन्हें अंदर ले आई और मैंने उन्हें स्टैंड पे ही हैंग कर दिया। उसके बाद मैं किचन में चली गई और यहाँ पर मैं कॉफ़ी के लिए मिक्सचर बना रही हूँ क्योंकि हम लोग कॉफ़ी पीने वाले थे। और आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही बढ़िया हिमाचली ट्रेडिशनल डिश की रेसिपी, जिसके लिए हमें ज़रूरत होगी ये बिना छिलके वाली उड़द की दाल। इसे हमने सात से आठ घंटे के लिए भिगो दिया था और ये कम्प्लीटली भीग चुकी है। और साथ में हम लेंगे लहसुन। लहसुन की 20 से 25 कलियाँ ली हैं हमने और इसे हम पीसने वाले हैं। तो दाल को थोड़ा-थोड़ा करके मिक्सचर जार में लेंगे और साथ में लहसुन की कलियाँ भी ऐड करेंगे। ट्राई करेंगे दाल को जितना ड्राई पीस पाएँ उतना। और मैं आपसे बताना भूल गई कि ये रेसिपी मम्मी बना रहे हैं और वही बताने वाले हैं कि ये रेसिपी कैसे बनाई जाती है। तो मम्मी ने इसको पहले ड्राई ही पीसने की कोशिश की, लेकिन उन्हें लगा कि दाल थोड़ी सी दरदरी पिस रही है, तो उन्होंने इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड किया है, एकदम थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, अदरवाइज़ बैटर लिक्विड ज़्यादा हो जाएगा और वो फिटेगा नहीं। तो मम्मी ने इसे दोबारा कवर किया और एक बार दोबारा मशीन चलाई है और बढ़िया तरीके से इस दाल को पीस लेंगे। दाल पिस चुकी है तो मम्मी ने उसे बड़े से भिगोने में निकाल दिया। और मीनवाइल मैंने देखा कि इस केज में एक चूहा फंसा हुआ था। आज ये दोपहर में, आज दोपहर में भी दो चूहे निकले थे और अभी एक और निकला है। तीन तीन चूहे आज पूरे दिन में निकल चुके हैं और मुझे समझ नहीं आ रहा है कि बिल्लियाँ आजकल क्या कर रही हैं। दोबारा किचन में वापस आई मैं तो मम्मी ने, मैंने देखा मम्मी दाल फेंटना भी शुरू हो चुके हैं और इसको फेंटेंगे फेंटेंगे जब तक ये पूरी फ्लफ़ी नहीं हो जाती। मतलब अभी ये एकदम हैवी फील होगी और फ्लफ़ी होने पे दाल एकदम हल्की फील हो जाएगी। और ये पानी में बहुत सारा हींग और अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक है, इसे बॉईल किया हुआ है। तो दाल फिट चुकी है और अब मम्मी भल्ले बनाना शुरू करेंगे।
तो उसके लिए मम्मी ने एक तवा चढ़ाया है और उस पर थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड किया है और बैटर को यूँ हाथ में लेके तवे पे स्प्रेड करेंगे। थोड़ा सा हाथ पे पानी लगाते हुए स्प्रेड करेंगे ताकि बैटर हाथ पे ना चिपक जाए। और ये थोड़ा सा मोटा ही बनाया जाता है और एकदम लो फ्लेम पे धीमे धीमे आँच पे इसको बनाते हैं। तो थोड़ा सा मम्मी इससे इसमें चम्मच से राउंड में एक छेद कर देंगे और इसके सराउंडिंग पे भी ऑयल स्प्रेड करेंगे ताकि ये सिक जाए प्रॉपरली और इसको अब कवर कर देंगे और धीमी आँच पे पकाएँगे। तो मैं कुछ और काम करने लग गई थी और मम्मी ने पहला वाला बना लिया था, सो ये दूसरा वाला है जिसे दोनों तरफ से मम्मी ने सेक लिया और फिर इसे ऐड कर दिया हींग और नमक वाले पानी में ताकि ये सारा जो फ्लेवर है ये भल्ले के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए अच्छे से। और फिर इसे एकदम स्क्वीज़ कर लेंगे ताकि एक्स्ट्रा वाटर जो है वो निकल जाए। और लो जी, हमारे भल्ले बन के रेडी हैं। तो ऐसे ही मम्मी ने सारे भल्ले बना के रेडी कर दिए। और ये है मेरी प्लेट। तो मैंने चावल ले लिए जितने मुझे खाने थे, साथ में ले लिया भल्ला और ऊपर से हम पोर करेंगे बहुत सारा घी। वैसे मुझे घी बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बट ये एक ऐसी रेसिपी है जिसमें घी की डिमांड हो जाती है, क्योंकि ये रेसिपी में जो घी का फ्लेवर आता है वो I guess मैंने तो कभी किसी और रेसिपी में नहीं फील किया है। मतलब इसमें आप जितना घी खाओगे आपको उतना ज़्यादा फ्लेवर आएगा एंड बहुत ही बढ़िया लगती है। तो आप भी लीजिए इसकी एक पहली एक बाइट और ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी, एक बार आप लोगों को भी पसंद आएगी।
The next day.
So hey hello and welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। और अभी नेक्स्ट डे हो गया है, मतलब आज है वेडनेसडे, दोपहर के दो बजे हैं। सो अभी मैंने व्लॉग करना शुरू किया है और फ़िलहाल घर पे अकेली हूँ क्योंकि भाई दादी के घर गया हुआ है श्राद्ध के लिए। आ, मैं तो बच्चे के साथ में नहीं जा सकती थी, सो मैंने कहा चल तू होके आ और तू मेरे लिए भी लेके आना। और मम्मी पापा भी गए हैं आज रात पे नानी के घर, सो वो लोग भी शाम को ही आने वाले हैं। तो अभी मैं दादी के घर से लाया हुआ श्राद्ध खाऊंगी और शाम को नानी के घर से लाया हुआ है, सो आज डबल डबल श्राद्ध खाने वाले हैं। और फ़िलहाल यही अभी का अपडेट है। फ़िलहाल अकेली हूँ घर पे, तो बच्चे के साथ में ही टाइम स्पेंड कर रही हूँ और फ़िलहाल अभी बोर भी हो चुकी हूँ, तो सोचा चलो थोड़ा सा व्लॉगिंग कर लूँ। और देखो अभी भाई आता है फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि श्राद्ध में आज क्या-क्या बना है।
तो भाई को एक से डेढ़ घंटा लग गया था और हम लोग बहुत ज़्यादा बोर हो रहे थे अंदर, तो मैं अपने बच्चे को बाहर ले आई खुली हवा में। एंड सितंबर का ये जो मंथ है ये बेस्टेस्ट मंथ है हिमाचल का। वैसे I guess Haryana में भी अब मौसम थोड़ा सा अच्छा होना शुरू हो गया होगा, बट इस मौसम का कोई कंपैरिजन नहीं है।
तो भाई वापस आ गया था और ये लीजिए हमारा श्राद्ध भी आ गया, जिसमें है छोले, साथ में है चावल और बनी है कढ़ी। बाय द वे राजमा और खीर भी थी जो मैं शूट नहीं कर पाई और साथ में ये मीठा है, पूरी भी बनी हुई थी। और ये वाला है नानी के घर वाला श्राद्ध, जिसमें है छोले, उड़द की दाल, साथ में बने हैं राजमा और कद्दू का मीठा है और ये काले चने हैं जो खट्टे बनते हैं। I guess इसे मदरा भी बोलते हैं। सो, गर्मा गर्म हमने राइस बनाया and and I enjoyed every bite of it and सच में यार बहुत ही बढ़िया बना हुआ था। तो बस हमारा नाइट स्किन केयर चल रहा है यहाँ पर।
सो गाइज़ आज श्राद्ध ख़त्म हो गए हैं और कल से नवरात्रि शुरू है। So happy Navratri to you all. और कैसा लगा आज का व्लॉग आप लोगों को? कुछ तो पसंद आया ही होगा और अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक भी कर देना वीडियो को एंड शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। I see in the next video, till then take care, bye bye.